माँ शारदे के चरणों में नमन करता हुआ आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। इससे पूर्व भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग का अध्ययन अपन ने किया और आधुनिक काल का अध्ययन किया। आशा करता हूँ आप इस इकाई में से पूछे जाने वाले सोलह अंकों के जो महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं उनको सारगर्भित शैली में उनका उत्तर दे सकेंगे। और इस इकाई को तीन भागों में विभाजित करके वीडियो बनाए गए हैं, जिनमें से पूर्व में दो वीडियो आपने देख लिए होंगे और आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और ज्ञानवर्धक भी है। आज हम प्रगतिवाद प्रयोगवाद का तो अध्ययन करेंगे ही, इसके साथ साथ तार सप्तक क्या है, तार सप्तक कब अस्तित्व में आए, इसके प्रमुख कवि कौन थे, इनका अध्ययन भी हम आज आज के वीडियो में करेंगे। आधुनिक काल से संबंधित संपूर्ण अध्ययन सामग्री का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। किसी भी एक वीडियो से भी आप उन्हें पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, लिख सकते हैं और आशा करता हूं कि आपकी सफलता को और अधिक निखारने में ये वीडियो बहुत अधिक सहायक सिद्ध होगा। आप बोर्ड परीक्षा में उच्चतम अंक प्राप्त करके परीक्षा में उत्तीर्ण होंगे, उत्तीर्ण तो होंगे ही, इसके साथ साथ आगे आने वाले जो कंपटीशन है उनमें भी ये वीडियो आपके लिए सहायक सिद्ध होंगे और अपने जीवन में हिंदी साहित्य में किसी भी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं को पास करने में भी ये वीडियो आपके लिए सहायक सिद्ध होंगे। और इसी उम्मीद के साथ, इसी उत्साह के साथ आइए शुरू करते हैं आधुनिक काल से संबंधित शेष इकाई प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और तार सप्तक। वंदे मातरम, जय हिंद। प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और ये जो चौथा प्रकार है प्रगतिवाद का अर्थ। प्रगतिवाद का अर्थ, प्रगतिवाद काव्य की संज्ञा उससे काव्य को दी गई जो छायावाद की समाप्ति काल में 1936 ईस्वी के आसपास सामाजिक चेतना लेकर अस्तित्व में आया। अर्थात 1936 में जब छायावाद लगभग समाप्त प्राय था, उसी समय प्रगतिवादी काव्य का उद्भव हुआ। प्रगतिवाद के उद्भव और विकास में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियां तो सहायक थी, इसके बावजूद इसका एक कारण और भी था कि छायावाद की जीवन शून्य होती हुई, छायावाद की जीवन शून्य होती हुई व्यक्तिवादी काव्य प्रतिक्रिया भी उसमें निहित थी। जब छायावाद अंतिम समय में कुंठाग्रस्त हो गया था, उसके विकास में अवरोध आ गया था। तब साहित्यकारों ने इसे पहचाना और तदनुकूल नए आयामों का विकास होता गया। एक नया मानवतावाद जन्मा, एक चेतना की लहर आई और जीवन कल्पना लोक से निकल करके ठोस धरातल पर आ खड़ा हुआ। जब यही चेतना मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, मार्क्स के द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और फ्रायडवाद की छाया में विकसित होकर सामने आया तो इसे प्रगतिवादी या प्रगतिवादी साहित्य नाम दिया गया। बहुत ही सुंदर परिभाषा है ये। प्रगतिवाद, प्रगतिवाद में समाज विशेष की ओर ध्यान दिया गया है, एक विशेष समाज की ओर ध्यान दिया गया है। यह उस समाज का हिमायती है जो पीड़ित और शोषित है। दूसरा महायुद्ध, दूसरा महायुद्ध जो कि दूसरा महायुद्ध और बंगाल का अकाल देश को निगलने वाली घटनाएं थी। और भारत में 1935 ईस्वी के आसपास साम्यवादी आंदोलन पनपने लगा था और साहित्य भी उससे प्रभावित हुआ था। जिस प्रकार की जो व्यवस्थाएं देश, समाज, राजनीति में पनपने लगती है, उससे साहित्य भी प्रभावित होता है। तो 1935 ईस्वी के आसपास जब साहित्य साम्यवादी आंदोलन पनपने लगा तब साहित्य भी उससे प्रभावित हुआ था। इसके बाद 1935 ईस्वी में 1935 ईस्वी में ई एम फॉरेस्टर के नेतृत्व में पेरिस में एक प्रोग्रेसिव राइटर एसोसिएशन नामक अंतर्राष्ट्रीय संस्था का प्रथम अधिवेशन हुआ था पेरिस में। उसका नेतृत्व कर रहे थे ई एम फॉरेस्टर। और उसी की तर्ज पर हमारे यहाँ पर 1936 ईस्वी में सज्जाद जहीर और मुल्क राज आनंद के प्रयत्नों से मुंशी प्रेमचंद की अध्यक्षता में भारत में भी लखनऊ में प्रगतिशील संघ की स्थापना की गई। तो भारत में प्रगतिशील संघ की स्थापना 1936 ईस्वी में की गई थी। उसके अध्यक्ष थे मुंशी प्रेमचंद और इसका प्रयास करने वाले थे सज्जाद जहीर और मुल्क राज आनंद। प्रगतिशील साहित्य में युगीन संबंधों को छोड़कर हवा में शाश्वत मेल बनाने वाले साहित्य को नकली और निर्जीव मानता है। प्रगतिशील साहित्य जो है वो युगीन संबंधों में हवा में शाश्वत महल बनाने वाले, शाश्वत मकान बनाने वाले, जो यानी इसमें जो महल इसमें लिखा हुआ है ये महल है, महल, शाश्वत महल बनाने वाले साहित्य को नकली और निर्जीव मानता है। प्रगतिवादी साहित्य में समाज की कुरूप, शोषक, सड़ी गली, यानी सड़ी गली सड़ी गली विसंगतियों ग्रस्त शक्तियों का पर्दाफाश कर नई सामाजिक शक्तियों के संघर्ष और आस्था को बल मिला है। ये समाज, ये प्रगतिवाद का अर्थ था। अब प्रगतिवाद की परिभाषाएं विभिन्न विद्वानों ने दी है, जैसे भारतेंदु युग में भारतेंदु की जो काव्य था उसकी परिभाषाएं थी, और छायावाद की परिभाषा थी, प्रयोगवादी और द्विवेदी युग, इन सभी की परिभाषाएं। तो इसी प्रकार प्रगतिवाद की क्या परिभाषाएं हो सकती है? तो सबसे पहले शिवदान सिंह चौहान जो है वो क्या परिभाषा देते हैं? वो कहते हैं कि प्रगतिवाद साहित्य की धारा नहीं, साहित्य का मार्क्सवादी दृष्टिकोण है। जैसे रस सिद्धांत साहित्य की धारा नहीं, साहित्य का प्राचीन आध्यात्मिक दृष्टिकोण है। अतः मार्क्सवादी सौंदर्य शास्त्र संबंधी मार्क्सवादी दृष्टिकोण हिंदी का हिंदी नामकरण है। यानी हिंदी में मार्क्सवाद का जो सौंदर्य शास्त्र संबंधी दृष्टिकोण है वही प्रगतिवाद है। डॉक्टर नगेंद्र क्या कहते हैं? डॉक्टर नगेंद्र कहते हैं कि प्रगतिवाद साम्यवाद का पोषक है और पूंजीवाद का शत्रु है। डॉक्टर नगेंद्र ने साम्यवाद की कितनी अच्छी दी है कि साम्यवाद जो है, प्रगतिवाद क्या है, साम्यवाद का पोषक है और पूंजीवाद का शत्रु है। साम्यवाद का पोषक है और पूंजीवाद का शत्रु है। अब जैसे प्रगतिवाद की प्रमुख विशेषताएं क्या है? प्रगतिवाद की पहली विशेषता है आस्था प्रेरित मानवता। सामाजिक यथार्थ के दृष्टि से प्रगतिवादी कविता आस्था, आशा और निष्ठा की किरणें प्रसारित करती है। आस्था की डोर को थामकर ही प्रगतिवादी कवि घुटन, निराशा और पराजय की अनुभूतियों पर विजय पाता रहा है। आस्था प्रेरित मानवता इसकी प्रथम विशेषता है। दूसरी इसकी जो विशेषता है वो है अंतर्राष्ट्रीय संवेदनाओं की अभिव्यक्ति। राष्ट्रीय नहीं, अंतर्राष्ट्रीय। भारत की शोषित जनता के प्रति सहानुभूति की राग अलापने वाले ये कवि राष्ट्रीयता से अंतर्राष्ट्रीयता की ओर बढ़े हैं। राष्ट्रीयता से अंतर्राष्ट्रीयता की ओर बढ़े हैं। शमशेर बहादुर की कविता, शमशेर बहादुर की एक कविता है अमन का राग। अमन का राग, जिसमें व्यापक अंतर्राष्ट्रीय बोध की जमीन पर वो किताब लिखी गई है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पढ़ी गई है। तीसरी इनकी विशेषता है राष्ट्रीय चेतना और देश प्रेम। राष्ट्रीय चेतना और देश प्रेम, राष्ट्र के प्रति प्रेम, देश की धरती के प्रति सम्मान और मातृभूमि की हर सांस से सामीप्य का भाव प्राय सभी प्रगतिवादी कवियों में मिलता है। ये उनकी सभी कवियों की विशेषता है, जिसमें मातृभूमि के प्रति प्रेम है, देश की धरती के प्रति सम्मान है, राष्ट्र के प्रति सम्मान है। ये हर एक प्रगतिवादी कवि के काव्य में मिलता है। विदेशी दासता का विरोध, विदेशी दासता का विरोध, क्योंकि उस समय अंग्रेजों का शासन था तो दासता का विरोध, पूंजीवाद, सामंतवाद का विरोध, शांति प्रसार की कामना, लोक जीवन की यथार्थ स्थितियों का अंकन। लोक जीवन की यथार्थ स्थितियाँ, वास्तव में लोग किस प्रकार का जीवन जी रहे हैं, उन स्थितियों का अंकन करना इस काव्य का प्रथम कर्तव्य बना। और प्रथम बार उन्होंने एक आम मानव की जो स्थितियां हैं उन्हें अस्तित्व में और उनके बारे में लिखने का प्रयास किया गया। जैसे देखिए नागार्जुन की जो तर्पण कविता है उसमें क्या लिखा हुआ है कि बिकरहा पूत नारीत्व, जहां चांदी के छोटे टुकड़ों में, कर्तव्य पालता धनिक वर्ग, मदिरा के जूठे प्यालों में। बहुत ही सुंदर उस समय की स्थितियों का चित्रण किया गया है। चौथी इसकी विशेषता है लोक चेतना। लोक चेतना में प्रगतिवादी काव्य में लोक जीवन की मार्मिक और मधुर छवियों का चित्रण मिलता है। रामविलास, केदारनाथ, नागार्जुन, त्रिलोचन, इन सभी की कविताओं में ग्रामीण अंचल की सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक जीवन की छवियां देखी जा सकती है। रामविलास है, केदारनाथ है, नागार्जुन है, इन सभी की कविताओं में ग्रामीण अंचल की जो सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक जीवन की जो छवि है वो स्पष्ट देखी जा सकती है। पांचवा है इसमें व्यंग्यात्मकता। प्रगतिवादी काव्य की पांचवी विशेषता है व्यंग्यात्मकता। व्यंग्यात्मकता में क्या है? प्रगतिवादी काव्य का व्यंग्य भी तीखा है। वर्तमान सामाजिक राजनीतिक व्यवस्था पर व्यंग्य कविताओं की रचना इस युग में हुई है। वर्तमान जो सामाजिक राजनीतिक जो व्यवस्थाएं थी, आर्थिक व्यवस्था थी, उन पर व्यंग्य कविताएं हैं वो प्रगतिवादी युग में लिखी गई। इस युग में सरकारी, गैर सरकारी, भ्रष्टाचार, घूसखोरी, बेईमानी, वासना लोलुपता जैसे विषयों पर बहुत अधिक रचनाएं लिखी गई है। छठी इसकी विशेषता है वर्ग संघर्ष, क्योंकि ये कार्ल मार्क्स से, से संबंधित और कार्ल मार्क्स से प्रभावित कविता है और युग है, तो इसमें वर्ग संघर्ष की क्रांति भावना जो है वो तो आना स्वाभाविक है। वर्ग संघर्ष या क्रांति की भावना, प्रगतिवादी कवियों के अनुसार वर्ग संघर्ष को वाणी देना अनिवार्य है। जैसे दिनकर, अंचल, नागार्जुन, इन सभी की कविताओं में वर्ग संघर्ष का अच्छा अंकन किया गया है। सर्वहारा के प्रति सहानुभूति व्यक्त की गई है। जैसे दिनकर की एक कविता है जिसमें कवि ने लिखा है और एक पूंजीवाद और एक मजदूर का चित्रण उन्होंने बहुत ही सुंदर शब्दों में लिखा है। कवि लिखते हैं कि स्वानों को मिलता दूध वस्त्र, भूखे बालक अकुलाते हैं, मां की हड्डी से चिपक ठिठर जाड़े की रात बिताते हैं, युवती के लज्जा वसन बेच जब ब्याज चुकाए जाते हैं, युवती के लज्जा वसन बेच जब ब्याज चुकाए जाते हैं, मालिक जब तेल फुलेलों पर पानी सा द्रव्य बहाते हैं, पानी सा द्रव्य बहाते हैं, पानी सा द्रव्य बहाते हैं। ये था इसकी विशेषताएं। इन विशेषताओं के अलावा आपके प्रश्नों में होता है कि फलां युग के प्रमुख कवि कौन-कौन से हैं, तो प्रगतिवादी प्रमुख कवि है वो आप इस प्रकार देखिए। पहला इसका केदारनाथ अग्रवाल, रामविलास शर्मा, नागार्जुन, रांगेय राघव, शिवमंगल सिंह सुमन, त्रिलोचन, गजानन माधव मुक्तिबोध, धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, भवानी प्रसाद मिश्र, ये इस युग के प्रमुख कवि थे। अब हम पढ़ेंगे प्रमुख जो कवि है उनमें से चार कवियों का परिचय बहुत ही शॉर्ट में। और एक प्रश्न ये आ सकता है कि प्रगतिवादी कवियों का परिचय दीजिए, तो आप पहले प्रगतिवादी कवियों के नाम लिखेंगे, उसके बाद उनमें से चार कवियों का आप परिचय बिल्कुल संक्षेप में लिखेंगे। सबसे पहले अपन पढ़ रहे हैं केदारनाथ अग्रवाल, जो कि 1911 से लेकर के 2000 ईस्वी तक वो इसे अपने भारत को सुशोभित करते रहे। उत्तर प्रदेश के जिला बांदा में कमासिन ग्राम में इनका जन्म हुआ था 1911 में। केदारनाथ की कविताओं में मानव और प्रकृति के सौंदर्य का सहज, वेगवान और उन्मुक्त रूप मिलता है। इनकी जो कविताएं हैं वह है माझी न बजाओ बंसी, माझी न बजाओ बंसी, बसंती हवा फूल नहीं रंग बोलते हैं। ये इनका छोटा सा और शॉर्ट परिचय है, वो आपको लिखना है। इसके आगे दूसरा जो कवि है वो है नागार्जुन। और नागार्जुन देखिए, नागार्जुन का वास्तविक नाम है वैद्यनाथ मिश्र। नागार्जुन का वास्तविक नाम था वैद्यनाथ मिश्र और इनका जन्म तरौनी दरभंगा बिहार में हुआ था 1910 ईस्वी में। इन्होंने यात्री के नाम से मैथिली में भी, मैथिली भाषा में भी इन्होंने कविताएं लिखी है। इन्होंने सामाजिक कुरूपता, राजनीतिक अव्यवस्था, धार्मिक अंधविश्वास, इन पर भी व्यंग्य काव्य लिखा है। इनके काव्य के अतिरिक्त इनकी रचनाएं कौन-कौन सी है? इनकी रचनाएं है बादल को घिरते देखा है, पाषाणी, चंदना, सिंदूर तिलकित बाल, तुम्हारी दंतुरित मुस्कान, ये इनकी रचनाएं हैं। और इसका चौथा और अंतिम जो कवि है उसकी, उसका परिचय रांगेय राघव, जो कि 1923 से लेकर के उन्नीस सौ बासठ तक उनका जीवन रहा। बहुमुखी प्रतिभा के धनी रांगेय राघव ने कविता के साथ साथ कहानियां, उपन्यास और आलोचनाएं भी लिखी। इन्होंने प्रबंध और मुक्तक दोनों प्रकार के काव्य लिखे हैं। रांगेय राघव ने प्रबंध काव्य भी लिखा है और मुक्तक भी लिखा है। जैसे रचनाओं में अजय खंडहर, मेधावी और पांचाली, ये प्रबंध काव्य हैं। अजय खंडहर, मेधावी, पांचाली ये प्रबंध काव्य हैं। राह के दीपक ये एक मुक्तक काव्य है। तो ये था प्रगतिवाद और प्रगतिवाद की विशेषताएं, प्रमुख कवियों के नाम और प्रमुख कवियों का परिचय। अब हम पढ़ते हैं प्रयोगवाद। प्रयोगवाद क्या है? प्रयोगवाद जो है वो 1943 के आसपास शुरू हुआ। प्रत्येक युग नए प्रयोग से गुजरा है, किंतु प्रयोगवाद उन कविताओं के लिए रूढ़ हो गया जो नए बोध और संवेदना को लेकर तार सप्तक के माध्यम से उन्नीस सौ ईस्वी में प्रकाश जगत में आई थी। उन्नीस सौ ईस्वी में यानी सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के नेतृत्व में जो कविताएं लिखी गई और उन्नीस में के आसपास जो अस्तित्व में आई, उन कविताओं के आधार पर इसका नाम प्रयोगवाद रखा गया। उन कविताओं के लिए ये प्रयोगवाद है वो रूढ़ हो गया है। प्रयोगवादी कविता हासोन्मुख मध्यम वर्गीय समाज के जीवन का चित्र है। ये इसका परिचय है। प्रयोगवाद क्या है कि प्रयोगवादी कविता हासोन्मुख मध्यम वर्गीय समाज के जीवन का चित्र है। प्रयोगवादी काव्य यथार्थवादी है। वे भावुकता के स्थान पर ठोस बौद्धिकता को स्वीकार करते हैं। वैसे प्रयोगवाद शब्द क्या है? भ्रामक है। यानी प्रयोगवाद, इसका अर्थ ये नहीं है कि कविताओं में नए नए प्रयोग करना ही कवियों का उद्देश्य रहा हो, ऐसी कोई बात नहीं है। यानी ये एक भ्रामक शब्द है, इसका अर्थ है वो लोग थोड़ा अलग से ले लेते हैं, जैसा वैसा नहीं है। प्रयोगवाद के संबंध में विभिन्न विद्वानों ने अपनी अपनी परिभाषाएं दी है। जैसे अज्ञेय, अज्ञेय ने परिभाषा दी है कि प्रयोगवाद अपने आप में साध्य नहीं, साधन है। एक तो वह सत्य को जानने का साधन है जिसे कवि प्रेषित करता है, दूसरे वह उस प्रेषण क्रिया को और उसके साधनों को जानने का साधन भी है। ये अज्ञेय ने इसकी परिभाषा दी। दूसरी परिभाषा है वो धर्मवीर भारती ने दी थी। धर्मवीर भारती कहते हैं कि प्रयोगवादी कविता में भावना है, किंतु हर भावना के आगे एक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। प्रयोगवादी कविता एक भावना है, किंतु हर भावना के आगे एक प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। अब प्रयोगवादी काव्य की विशेषताएं। प्रयोगवादी काव्य की विशेषताओं में पहली जो विशेषता है वो है प्रयोगवादी कविता हासोन्मुख मध्यम वर्गीय समाज के जीवन का चित्र प्रस्तुत करती है। दूसरी इसकी विशेषता है प्रयोगवादी काव्य में व्यापक जीवन अनुभूति के स्थान पर व्यक्तिगत जीवन का चित्रण मिलता है। तीसरी इसकी विशेषता है कि इस युग में बौद्धिक काव्य का सर्जन हुआ है। चौथी इसकी विशेषता है काव्य में साधारणीकरण की अपेक्षा विशेषीकरण को महत्व दिया गया है। साधारणीकरण नहीं होकर के विशेषीकरण, यानी एक विशेष समाज की ओर कविताएं हैं वो लिखी गई है, एक विशेष व्यक्तित्व की कविताएं इसमें लिखी गई है। पांचवी इसकी विशेषताएं हैं कि प्रयोगवादी काव्य जो है फ्रायडवाद से प्रभावित है, जिसमें दमित और कुंठित वासनाओं को वाणी दी गई है। और छठी और अंतिम विशेषता यह है अति वैयक्तिक काव्य रचना है। अति वैयक्तिक मतलब व्यक्ति और जन सामान्य का बहुत अधिक चित्रण, यानी अतिशयोक्तिपूर्ण चित्रण भी इसमें किया गया है। इसके बाद प्रयोगवाद के प्रमुख कवि कौन कौन से हैं? प्रयोगवाद के प्रमुख कवि जो है, एक तो अज्ञेय, जिसका पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमीचंद जैन, भारत भूषण अग्रवाल, भवानी प्रसाद मिश्र, रामविलास शर्मा, रांगेय राघव, धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, रघुवीर सहाय, प्रयाग नारायण, केदारनाथ सिंह, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। यानी ये वो कवि भी है जो तार सप्तक में भी इनकी रचनाएं प्रकाशित हुआ करती थी और ये प्रयोगवादी कवि भी है। प्रयोगवादी कवियों का हम परिचय पढ़ते हैं। प्रयोगवादी कवियों का भी चार का ही परिचय पढ़ेंगे और सबसे पहला जो परिचय वो पढ़ रहे हैं अज्ञेय का, जो कि 1911 से लेकर के उन्नीस सौ सत्तासी तक उनका जीवन रहा। 7 मार्च 1911 को उत्तर प्रदेश के देवरिया जिले में कसैया नामक ग्राम में इनका जन्म हुआ। विज्ञान विषय से स्नातक करने के पश्चात यानी बीएससी करने के पश्चात हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी का अध्ययन इन्होंने किया। इन्होंने दैनिक सैनिक, नवभारत टाइम्स, रूपाम्बरा नामक पत्रिकाओं का संपादन भी किया है। रूपाम्बरा जो पत्रिका थी उसका संपादन भी इन्होंने किया। अब इसकी रचनाएं जो है वो है जैसे अग्रदूत, चिंता, इत्यल, हरी घास पर क्षणभर, बावरा अहरी, आंगन के पार द्वार, कितनी नावों में कितनी बार, कितनी नावों में कितनी बार जो है वो राष्ट्रीय स्तर के पारितोषिक से भी सम्मानित की गई रचना है। और तार सप्तक जो है वो अज्ञेय जी के संपादकत्व में ही उन्नीस सौ तैंतालीस ईस्वी में प्रकाशित हुआ था और उन्नीस सौ सत्तासी में इनका देहांत हो गया था। ये था अज्ञेय का परिचय। दूसरा कवि है मुक्तिबोध। इनका पूरा नाम मुक्तिबोध जो है 1917 से लेकर के उन्नीस तक जिनका जीवन काल रहा। इनका पूरा नाम गजानन माधव मुक्तिबोध था। जन्म जो है इनका ग्वालियर के एक कस्बे में हुआ था। मुक्तिबोध एक अध्यापक थे, पत्रकार, विशिष्ट विचारक, कवि और कथाकार रहे हैं। नई कविता के अग्रज कवि के रूप में जाने जाते हैं। नई कविता के अग्रज कवि के रूप में मुक्तिबोध को जाना जाता है। इन्होंने कविता में फैंटेसी भी लिखी है। अब फैंटेसी क्या है? काव्य की नवीन विधाएं हैं, उन विधाओं के बारे में अलग से एक लेसन में, एक पार्ट में हम चर्चा करेंगे कि फैंटेसी क्या है। इनकी रचनाओं में यदि हम देखें तो इनकी रचनाएं हैं चांद का मुंह टेढ़ा है, चांद का मुंह टेढ़ा है, भूरी भूरी खाक धूल, अंधेरे में ब्रह्म राक्षस, ये इनकी रचनाएं हैं मुक्तिबोध की। तीसरा जो है वो कवि है भवानी प्रसाद मिश्र। ये भी एक प्रयोगवादी कवि है जो कि 1914 से लेकर के उन्नीस तक इनका जीवन काल रहा। सहज संवेदना के कवि, सहज संवेदना के कवि, कल्पना पत्रिका के संपादक, ऑल इंडिया रेडियो में उद्घोषक के पद को सुशोभित करने वाले और नई कविता के यशस्वी हस्ताक्षर मिश्र जी का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ। आपको इस प्रकार यदि आप किसी कवि का परिचय लिखते हैं तो कॉपी जांचने वाले जो प्राध्यापक महोदय होते हैं वो भी एक उनसे प्रभावित होते हैं, तो इसलिए हमें इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। सहज संवेदना के कवि, कल्पना पत्रिका के संपादक और ऑल इंडिया रेडियो के उद्घोषक के पद को सुशोभित करने वाले नई कविता के यशस्वी हस्ताक्षर श्री मिश्र जी का जन्म है वो मध्य प्रदेश में हुआ। इनके काव्य में राष्ट्रवाद, क्रांतिवाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद सारी धाराएं एकाकार हो गई थी। यानी इन्होंने राष्ट्रवाद भी लिखा, क्रांतिवाद भी लिखा, प्रगतिवाद भी लिखा, इन सभी पर इन्होंने काव्य रचनाएं लिखी है। इनकी काव्य रचनाओं में देखिए, इनकी जो काव्य रचनाएं थी, गीत फरोश, सन्नाटा, चकित है दुख, अंधेरी कविताएं, गांधी पंचशती, खुशबू के शिलालेख, ये इनकी काव्य रचनाएं थी। ये इनकी काव्य रचनाएं थी भवानी प्रसाद मिश्र की। इसके अलावा अंतिम जो कवि है वो है आपके धर्मवीर भारती। धर्मवीर भारती 1926 से लेकर के उन्नीस सौ सत्तानवे तक इनका जीवन काल रहा। इनके बारे में धर्मयुग पत्रिका के संपादक, व्याख्याता, आदिम गंध की तड़प और लोक जीवन की रूमानी छवि की पकड़ रखने वाले भारती जी का जन्म इलाहाबाद में हुआ था। इनके काव्य में लोक परिवेश की मस्ती और उल्लास को स्थान मिला है। प्रयोगवादी काव्य धारा के सशक्त कवि माने जाते हैं। इनकी रचनाएं, इनकी रचनाओं में देखिए, अंधा युग, ठंडा लोहा, सात गीत वर्ष, कनुप्रिया, सूरज का सातवां घोड़ा, ये इनकी रचनाएं थी। ये तो था प्रयोगवाद तक का। प्रयोगवाद में अपन ने पढ़ा था तार सप्तक। अब तार सप्तक क्या है, थोड़ा सा इसके विषय में जान लेते हैं कि तार सप्तक क्या है। तार सप्तक जो है उन्नीस सौ ईस्वी में, उन्नीस सौ ईस्वी में नवी कविता के लिए सात कवियों का एक मंडल बनाया गया था और वो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय के नेतृत्व में, जिसे तार सप्तक नाम दिया गया। यानी सात कवियों का एक मंडल था जिसमें सात कवियों की रचनाएं प्रकाशित हुआ करती थी, उसे ही तार सप्तक कहा जाता है। तार सप्तक का प्रकाशन भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा उन्नीस सौ ईस्वी में किया गया और प्रथम जो तार सप्तक का प्रकाशन था वो अपने एक कवि अज्ञेय के नेतृत्व में हुआ था। प्रथम तार सप्तक में यह पूछा जा सकता है कि तार सप्तक क्या है, प्रथम तार सप्तक के कवियों के नाम लिखिए। तो प्रथम तार सप्तक के कवि हैं आपके गजानन माधव मुक्तिबोध, अज्ञेय, नेमीचंद्र जैन, भारत भूषण अग्रवाल, प्रभाकर माचवे, गिरिजा कुमार माथुर और रामविलास शर्मा। ये प्रथम तार सप्तक के कवि थे। दूसरा तार सप्तक जो है वो इक्यावन में प्रकाशित हुआ, यानी दूसरा जो तार सप्तक है वो उन्नीस सौ इक्यावन में अस्तित्व में आया और ये भी अज्ञेय के नेतृत्व में था, लेकिन इसमें अज्ञेय की कविताएं नहीं छपा करती थी। इसमें जिन कवियों की कविताएं छपती थी वो थे भवानी प्रसाद मिश्र, शकुंतला माथुर, हरिनारायण व्यास, शमशेर बहादुर सिंह, नरेश मेहता, रघुवीर सहाय और धर्मवीर भारती। ये सात कवि थे, यानी सप्तक में सात ही कवि हुआ करते हैं। और तीसरा जो तार सप्तक था वो हुआ था उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। और इसमें जो कवि थे वो थे एक तो प्रयाग नारायण त्रिपाठी, कुंवर नारायण, कीर्ति चौधरी, केदारनाथ सिंह, मदन वात्स्यायन, विजयदेव, नारायण शाही, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। ये इस युग के यानी तीसरे तार सप्तक के कवि थे जो कि उन्नीस सौ उनसठ में अस्तित्व में आया था। तो तार सप्तक के संबंध में आपके प्रश्न पूछा जा सकता है कि तार सप्तक क्या है, दूसरे सप्तक के कवियों के लिखिए नाम, प्रथम के लिखिए, तृतीय के लिखिए, इनमें से किसी का नाम भी पूछा जा सकता है। एक बात आपको और बता देता हूं कि आधुनिक काल के संबंध में तीन इकाइयां जो है वो अपने यूट्यूब पर अपलोड की गई है। प्रत्येक इकाई का link है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, देख सकते हैं। और इस वीडियो में किसी प्रकार की कोई तिथि या लेखक के संबंध में किसी प्रकार का कोई मतभेद पाया जाता है तो आप अपनी ऑथेंटिक लेखक की पुस्तक से मिलान करें। यदि उस पुस्तक में और इस वीडियो में किसी प्रकार का कोई मतभेद मिलता है तो आप अपनी ऑथेंटिक राइटर की बुक को ही सही मानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। अगला वीडियो जो है वो अपना भारतीय, अपनी जो हिंदी साहित्य का जो इतिहास है उसमें प्राचीन काल से संबंधित यानी।